साथियों आदाब, आपका इस्तकबाल हमारे चैनल SHAMA-E-URDU Hindi में। आज हम पढ़ेंगे एक अर्जी यानी एप्लीकेशन। तो चलिए कैसे लिखते थे पुराने ज़माने में वो हम सीख लेते हैं और उसी को देखकर आगे आप लिखने की कोशिश कर सकते हैं। तो इसके अंदर लिखा हुआ है दरखास्त ओहदा पटवारी गिरी। जनाब आली कमतरीन का बाप मुसम्मी धर्म नारायण, जिसने बीस साल तक पटवारी गिरी की खिदमत नेक नामी के साथ अंजाम दी थी। पाँच साल का अरसा गुजरा कि वह क़ज़ाए इलाही से फौत हो गया। उस वक्त फुदूरी मदरसे में तालीम पा रहा था। इतनी उम्र और लियाकत न रखता था कि अपने बाप की खिदमत को काफ़ी तौर से अंजाम कर सकता। इसीलिए हाकिमों के हुजूर में अपनी परवरिश की दरख्वास्त करना फजूल समझा। लेकिन इमसाल फिदवी ने मॉडल मिडिल क्लास का इम्तिहान पास किया और उसी वक्त से पैमाइश, नक्शा कशी और कागजात कागजात पटवारी की मुरत्तब करने का तरीका अपने एक रिश्तेदार से, जो इस काम में बखूबी होशियार रहे, सीखता रहा। और उस वक्त इस बात का मुंतज़िर था कि किसी मुनासिब मौके पर हुजूर में दरख्वास्त अपनी पेश करें। अब दरियाफ्त हुआ कि मौजू जलालपुर और छाबरा की पटवारी का ओहदा खाली है, इसीलिए कमतरीन निहायत अदब के साथ इल्तिमास यानी गुजारिश करता है कि जिस वक्त मौज़ मज़कूर के लिए पटवारी तजवीज़ किया जाए तो फिदवी के ख़ानदानी इस्तेहक़ाक़ पर और नेज़ इसकी नाचीज़ लियाकत पर जो सनदों के मुलाहिज़े से ज़ाहिर होगी तवज्जो फरमाएँ। फ़क़त बीस मार्च अट्ठारह सौ पचानवे। अर्जी गुजार फिदवी किशोर राम पीर धर्म नारायण मदफी पटवारी मौजू दाता नगर तहसील खुर्जा। इसके बाद इसके ये अल्फाज मानी है, इन्हें भी देख लेते हैं। कमतरीन कम दर्जा, अर्जा मुद्दत ज़माना, क़ज़ा मौत, फौत मर जाना, फिदवी दरख्वास्त करने वाला, लियाकत समझबूझ काबिलियत, फजूल बेफ़ायदा, इमसाल इस साल, मुंतज़िर इंतज़ार करने वाला, मुरत्तब तरतीब दिया गया, बखूबी अच्छी तरह, इल्तिमास तमन्ना गुजारिश, मज़कूर जिक्र किया गया, इस्तेहक़ाक़ हक काबिलियत, मुलाहिज़ा मुआयना, मतफ़ी मरा हुआ। उम्मीद है कि ये आपको समझ में आया होगा बहुत अच्छे से। और अगर अभी भी कोई परेशानी है पढ़ने में तो डिस्क्रिप्शन में कायदे की वीडियो से आप उर्दू पढ़ना सीख सकते हैं। हमारी सपोर्ट करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, हौसला अफजाई करें। शुक्रिया।